बंगाल की खाड़ी में चक्रवाती तूफान अम्फान भयंकर तबाही मचा सकता है। मौसम विभाग ने इस बात की संभावना जताई है कि क्षेत्र में भीषण बारिश के साथ तेज हवाएं चल सकती हैं और समुद्र में ऊंची लहरें उठ सकती हैं। फिलहाल चक्रवात अम्फान बंगाल और ओडिशा तट की ओर तेजी से बढ़ रहा है। चक्रवात की वर्तमान गति 160 किलोमीटर प्रति घंटा है। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी के ऊपर से उठने वाले चक्रवात की ताकत और बढ़ने की संभावना है और ऐसे में खतरे को भांपते हुए ओडिशा के बारह जिलों और कोलकाता सहित बंगाल के पांच जिलों में अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा बंगाल में दक्षिण 24 परगना, उत्तर 24 परगना, पूर्व और पश्चिम मिदनापुर हाई अलर्ट पर हैं। वहीं अगले आदेश तक मछली पकड़ने पर भी रोक लगा दी गई है। सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर बंगाल और ओडिशा में एनडीआरएफ की सत्रह टीमें तैनात हैं और साथ ही एहतियात के तौर पर करीब 11 लाख लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भेजा गया है।
बंगाली खाड़ी में बनकर तैयार हो रहा अम्फान अब एक तीव्र और भयंकर रूप लेता दिखाई दे रहा है। चक्रवाती तूफान को ध्यान में रखते हुए पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में अलर्ट जारी कर दिया है, जिसके बाद करीब 11 लाख लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भी भेज दिया गया है। इसको लेकर केंद्र सरकार भी गंभीर दिखाई दे रही है, जिसके बाद करीब शाम चार बजे पीएम नरेंद्र मोदी गृह मंत्रालय और एनडीएमए के साथ बैठक भी करेंगे। इसको ध्यान में रखते हुए कि चक्रवाती तूफान के लिए मौसम विभाग ने करीब तेज बारिश के साथ साथ 190 किलोमीटर प्रति घंटे से लेकर 220 किलोमीटर प्रति घंटे तक की रफ्तार से हवा चलने की आशंका भी जताई है, जिसके बाद अब वहां पर लोगों में एक डर का माहौल भी देखा जा रहा है। मैं कैमरा पर्सन रामकिशन सैनी के साथ Rishabh Pandey, A1TV news, Jaipur.